So hello and welcome. तो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं क्लास 9th का सोशल साइंस का चैप्टर नंबर सेकंड का नेक्स्ट पार्ट। तो लास्ट वीडियो में हमने उत्तराखंड के एक गांव बारसू के बारे में जो है पढ़ना चालू किया था। वहाँ पर हमने देख लिया था कि वहाँ के लोगों की जो लाइफ है वो कैसी है, वहाँ किस तरीके से एग्रीकल्चर किया जाता है, किस तरीके से वहाँ पर जो है ठंडी के दिनों में काम किया जाता है, ये सब बातें हम लोग डिस्कस कर लिए थे। अब हम लोग उसी में आगे देखते हैं, वो जो बारसू गांव है वहाँ के लोग जो है अब एनिमल हस्बेंड्री पर भी जो है क्या करते हैं, काम करते हैं, उसके बारे में देखते हैं। The villages around Barsu are mostly populated by the Jat shepherd community. अब यहाँ पर देखो जो बारसू गांव है ना, उसके आसपास का जो एरिया है ना, वहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है किसका, एक कम्युनिटी है जिसका नाम है जाट, ठीक है। They rear sheep and the goats. The villagers say that say they take all their sheep to graze in the upper reaches the Himalayas in April when the tender and sweet summer grass grow, sometimes traveling close to Chinese border. और इनके आसपास के जो गांव के जो कम्युनिटी के जो लोग हैं जाड़, ये कम्युनिटी के लोग क्या करते हैं जो है सीप और अपना जो गोट होता है इसको जो है क्या करते हैं वो रखते हैं। और अप्रैल के महीने में क्या करते हैं, ये जो सीप और ये जो गोट है ना, इसको लेकर ये हिमालय के ऊंचे पर्वतों पर क्या करते हैं पहुंच जाते हैं, जहां पर गर्मी के दिनों में जो है बहुत अच्छी मुलायम घास जो है क्या होती है वहां पर उगती है। और कभी-कभी तो ये क्या करते हैं अपने जानवरों को जो ग्रेजिंग कराते कराते चाइनीज़ बॉर्डर के पास भी जो है क्या होते हैं पहुंच जाते हैं। They know exactly which mountain falls within India and which fall on the China border. अब इनको इतना नॉलेज रहता है कि कौन सा जो माउंटेन है वो इंडिया में आता है और कौन सा माउंटेन जो है चाइना में आता है, तो इसीलिए कभी भी जो है वो चाइनीज बॉर्डर पे जो है नहीं जाते हैं। They have accumulated a lot of knowledge and experience of Himalaya terrain, vegetarian and the climate during their wanderings. अब ये अपना काम करते समय जो है हिमालय के बारे में बहुत सारा नॉलेज इकट्ठा कर लेते हैं कि इसका टेरेन कैसा है, कहाँ पर घास मिलेगा, कहाँ पर ज़्यादा बर्फबारी है, कहाँ पर जाना डेंजरस है, ये सब का नॉलेज उनको प्रॉपर रहता है जब वो अपने गा-, अपने सीप और गोट को जो है चराने के लिए जाते हैं। They often have to endure the wrath of nature, so they carry everything they need to eat and live with them. अब इनको जो है ये ऐसा नहीं है कि एक दिन दो दिन के लिए जाते हैं, ये महीनों के लिए जो है क्या होते हैं, क्या करते हैं अपने सीप और गोट को लेकर चराने के लिए जाते हैं। एक महीना दो महीने के लिए चले जाते हैं कई बार तो, या तीन महीने के लिए भी चले जाते हैं। तो ये क्या करते हैं अपने साथ पूरा खाने पीने का सामान जो है लेकर जो है चलते हैं।
They start descending from the mountain in July August and return home by November. अब जब जुलाई और अगस्त में जो है ठंडी ज़्यादा पड़ती है तो क्या करते हैं, ऊंचे हिमालयों से जो है उतरना चालू करते हैं और नवंबर तक अपने घर वापस आ जाते हैं। The mountain grass is suitable for grazing specially for sheep. जो माउंटेन में जो घास जो उगता है ना वो बहुत अच्छा होता है, जो सीप्स के लिए बहुत अच्छा होता है। Sheep are raised in the western Himalaya for their meat and wool. वहाँ पर वेस्टर्न हिमालय के जो लोग हैं ना वो सीप को इसलिए पालते हैं ताकि उससे उनको मीट मिल सके और उससे वो क्या बना सके, वूल बना सके। This is why sheep rearing a major occupation. There is no grass when the region freezes in the winter, so where do, uh, so where do the sheep graze them. अब ठंडी के दिनों में आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है, ठंडी के दिनों में हिमालय जो होता है उसमें तो क्या हो जाता है, बहुत ज़्यादा जो है बर्फ जम जाता है, तो उनको घास तो नहीं मिलता होगा, तो वो कैसे करते होंगे? तो वो क्या करते होंगे, गर्मी के दिनों में जो है घास को इकट्ठा करके अपने घरों में रखते होंगे और जब जो है बर्फबारी ज़्यादा होती होगी तो उसी घास का उपयोग जो है जानवरों को खिलाने के लिए करते होंगे। अब यहाँ पर देख सकते हो आपको यहाँ पर जो है एक जगह दिख रही है जिसको बुग्याल बोलते हैं। बुग्याल मतलब क्या है, एक ऐसा एरिया जहाँ पर बहुत प्यारी घास जो है पाई जाती है। Alpine meadows where it's enough grass for the sheep to graze. ये ऐसा एरिया होता है जहाँ पर यहाँ के गोट और क्या बोलते हैं सीप को चराने के लिए जो है सफिशिएंट अमाउंट में ग्रास प्रेजेंट होता है, उसको बुग्याल बोलते हैं। When winter sets in the shepherd take their flocks to the lower reaches of the Himalaya. The cold is less severe here, the fodder is available. जब वो क्या करते हैं, हिमालय के ऊपर में रहते हैं तो वहाँ पर उनको क्या मिल जाता है, वहाँ पर उनको ग्रास मिल जाता है। जैसे ठंडी बढ़ती है ना तो ऊपर में ज़्यादा ठंडी लगती है तो नीचे आने लगते हैं, और जब वो अपने गांव के आसपास नीचे वाले एरिया पर पहुंचते हैं ना तो उस समय गांव में ठंडी उतनी ज़्यादा नहीं रहती नीचे में as compare to high mountains. तो यहाँ पर नीचे में उनको कुछ समय तक और जो है ग्रेजिंग करने के लिए घास वगैरह जो है क्या होता है, मिल जाता है। Their villages are in this region, they have their homes here where they, they also do farming. यहाँ पर ये खेती भी करते हैं। During the cold season people spin wool and weave blankets in their homes. और ठंडी के दिनों में ये क्या करते हैं, स्पिन वूल का काम करते हैं और ब्लैंकेट वगैरह बनाते हैं, जिसका ये ठंडी के दिनों में क्या करते हैं, यूज करते हैं। आगे देखते हैं, There are several tribes living in the Himalaya who migrate seasonally with their livestock. इसके अलावा हिमालय में बहुत सारे जो है ट्राइब्स लोग जो रहते हैं वो क्या करते हैं, माइग्रेट जो है कंटिन्यूअसली करते रहे। ठंडी के दिनों में एक जगह रहेंगे, गर्मी के दिनों में कहीं और चले जाएंगे, अपने साथ जानवरों को भी वो क्या करते हैं, कंटिन्यूअसली जो है माइग्रेट जो है करते रहते हैं।
Prominent among them is the Bhotia tribe of the Garhwal and the Kumaon who graze sheep, goat and cattle. और उसी में जो है एक जो ट्राइब है जिसका नाम है भोटिया ट्राइब, जो कि क्या है गहरवाल नामक जगह पर या कुमाऊं जगह पर रहते हैं ये लोग, और ये अपने सीप वगैरह, बकरी वगैरह, कैटल वगैरह को क्या करते हैं, ग्रेस कराने के लिए एक जगह से दूसरे जगह कंटिन्यूअसली जो है ले जाते रहते हैं। The Bakarwal tribe of Kashmir only raise goat, while the Gujjar of Jammu Kashmir, Himachal Pradesh Uttarakhand rear buffalo. यहाँ पर जो है एक और कम्युनिटी है जो हिमालय ट्राइब्स के नाम से जानी जाती है, जिसका नाम है बकरवाल। और ये बकरवाल जो है कश्मीर वाले एरिया में रहते हैं, जहाँ पर ये सिर्फ बकरी का पालन करते हैं, बकरी रखते हैं। वहीं पर जो गुज्जर हैं जम्मू में, हिमालय में, उत्तराखंड में पाए जाते हैं, और ये बफेलो को जो है क्या करते हैं, एनिमल हस्बेंड्री का काम जो है करते हैं। Other pastoral tribe include of Changpas of south eastern Ladakh and the Kinnaura tribes of the Kinnaur in Himachal Pradesh. इसके अलावा कुछ और ट्राइब्स जैसे चंगपास जो है लद्दाख का है, और यहाँ पर जो है किन्नौरा जो है वो कहाँ का है, हिमाचल प्रदेश के जो है ये क्या है, ट्राइब्स हैं। ठीक है, जो कि अलग-अलग जगह सीजन के हिसाब से जो है अपने आप को ढालते हैं और ग्रेजिंग करवाने के लिए एक जगह से दूसरे जगह जो है गोट को, सीप को लेकर जाते हैं। ठीक है, अब आपको मैं एक बार अर्थ मैप में आपको दिखा देता हूँ, गूगल मैप में, कि यहाँ पर जो है जो जिस गांव के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं बारसू गांव, वो उत्तराखंड में जो है कहाँ पर है और उसके बारे में थोड़ा सा दर्शन जो है हम लोग कर लेते हैं। ठीक है, तो जूम इन करते हैं हम लोग बारसू गाँव पे। ये देखो बारसू गांव पूरा माउंटेनियस रीजन से पूरा घिरा हुआ है कि नहीं, आप देख सकते हो। और इसी एरिया पे जो है देखो यहाँ पर बारसू जगह है जहाँ पर जो है क्या है, यहाँ के लोग जो है रहते हैं। देखो कितनी कम पॉपुलेशन है इनकी, देखो बहुत ज़्यादा कम है कि नहीं, ये देखो बहुत ही कम पॉपुलेशन जो है यहाँ पर क्या करती है, एग्जिस्ट जो है करती है, बहुत कम पॉपुलेशन, ज़्यादा पॉपुलेशन जो है नहीं है। ठीक है, ये बारसू गांव है। अब इस तरीके यहाँ से देखो किस तरीके से ये टेरेस जो है बनाए हुए ताकि टेरेस फील्ड पर क्या कर सके, ये एग्रीकल्चर जो है कर सके। ये टेरेस फील्ड है, एक के नीचे एक के नीचे एक प्लेन एरिया बनाए हैं टेरेस फील्ड, जहां पर ये क्या करते हैं, एग्रीकल्चर करने का काम जो है करते हैं। ठीक है, अब देखते हैं कि ये जो है कहाँ पर है। देखो तो ये चाइना बाउंड्री के बहुत नज़दीक है। तो ये क्या करते हैं, जब ठंडी के दिनों में जो है अपने जानवरों को कई किलोमीटर ऊपर ले जाते हैं हिमालय वाले रीजन पे, और वहाँ पर जो घास होती है उसका उपयोग जो है करती है। देखो बॉर्डर के कितना नज़दीक है, ये चाइना है हमारा और ये हमारा इंडिया है, लेकिन इनको बहुत अच्छे से पता रहता है कि इंडिया का माउंटेन कौन सा है और चाइना का माउंटेन कौन सा है। तो वो जहाँ वो क्या करते हैं, चाइनीज़ बाउंड्री पे जो है नहीं जाते हैं। ठीक है, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से बारसू गांव के लोग जो है रहते हैं और कितनी ज़्यादा यहाँ की पॉपुलेशन है, काफ़ी कम पॉपुलेशन है। चलो अब आगे देखते हैं कि इस उत्तराखंड के बारसू नामक गांव के आसपास क्या कोई इंडस्ट्री या कोई दूसरा ऑक्यूपेशन और भी अवेलेबल है कि सिर्फ यही ऑक्यूपेशन इनके पास होता है।
Snowfall is heavy in the upper reaches of Himalaya. The melting snow flow down the mountain side in small stream and rivers. They swiftly flowing water is carried a large pipe to run the turbines to generate electricity. अब देखो हिमालय के ऊंचे हिस्सों में जो है क्या होती है, बहुत ज़्यादा जो है स्नोफॉल होती है और ये, ये जो स्नोफॉल है ना, ये धीरे धीरे वाटर के फॉर्मेट में जो है नीचे जो है आने लगती है। तो लोग क्या करते हैं, अब देखो माउंटेन्स जो होते हैं बहुत ज़्यादा स्लोपी होते हैं, तो इसमें जो वाटर है या जो स्नो होता है काफ़ी तेज़ी से जो है नीचे आता है। तो लोग क्या करते हैं, बीच में जो है टर्बाइंस को रख देते हैं ताकि टर्बाइंस क्या होगा, रोटेट होगा, टर्बाइंस के रोटेशन से ये क्या कर सके, इलेक्ट्रिसिटी जो है प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो एक तो क्या फ़ायदा उठाते हैं ये, स्नोफॉल जब होता है तो स्नो या वाटर जब नीचे आता है तो वहां पर टर्बाइन से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर लेते हैं इन लोग। Cement manufacturing plants are also being set up to use the limestone found in the Himalayas. इसके अलावा जो हिमालय है ना, हिमालय के कुछ रीजन्स पर या पूरे रीजन पर बोल सकते हैं जहां पर बर्फ कम ढकता है वहां पर लाइमस्टोन पाया जाता है। तो लाइमस्टोन से ये क्या करते हैं, सीमेंट मैन्युफैक्चरिंग के प्लांट्स वगैरह जो है यहाँ पर आसपास जो है लगे हुए हैं। The limestone quarries and the cement factories generate employment for the local people. और यही जो सीमेंट फैक्ट्री है यहाँ के रहने वाले लोकल पीपल के लिए क्या करते हैं, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने का काम करते हैं। The availability of the cement makes it easier to build bridge, dams, houses, hydroelectric station. अब यहाँ पर सीमेंट जो है बनता है, इसके कारण से यहाँ के लोगों के लिए ब्रिज बना पाना, डैम्स बना पाना, घर बना पाना, हाइड्रोइलेक्ट्रिक स्टेशन बना पाना क्या हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है। अगर यहाँ आसपास सीमेंट फैक्ट्रीज नहीं होती तो लोगों को क्या करना पड़ता, नीचे एरिया से जो है सीमेंट को ऊपर इस गांव तक लेके आना पड़ता, जो कि काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट होता। But the fragile Himalaya environment has not been kept in the mind while developing such projects. लेकिन यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि सीमेंट तो अच्छी बात है, मिल जाती है और ब्रिजेस वगैरह डैम्स वगैरह भी बनते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है कि हिमालय के इन्वायरमेंट को बिना ध्यान में रखे हुए ऐसे प्रोजेक्ट्स जो है क्या करते हैं, लगाए जाते हैं। As a result the limestone quarries are causing landslide with that rubble landslide causing the additional problem. इसके कारण से कई बार क्या होते हैं, ज़मीनें जो होती हैं क्या होने लगती हैं, खिसकने लगती हैं, क्योंकि लाइमस्टोन ज़मीन के अंदर होता है, वहाँ से आपको निकालना पड़ता है। तो ठीक से नहीं निकालेंगे, इन्वायरमेंट के प्रोटोकॉल को फॉलो नहीं करते हैं तो क्या होता है, कई बार लैंडस्लाइड जो है होता है, जिसके कारण से कई लोगों की जान भी जो है चली जाती है। The cement dust from the factories pollute the air, damaging crops and the vegetation and the affecting the health of the people. अब यहाँ से जो सीमेंट फैक्ट्री से जो डस्ट निकलता है, इसके कारण से पूरे आसपास का जो एरिया है वो क्या हो जाता है, पॉल्यूटेड हो जाता है, जहाँ पर सांस लेना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। इसके अलावा ये जो क्रॉप्स वगैरह जो लगाते हैं, वेजिटेशन वगैरह जो लगाते हैं, इस पर भी क्या होता है, एडवर्स इफेक्ट जो है देखने को जो है मिलता है। ठीक है।
Traditional handicraft which include weaving garments and the shawl on the handloom, embroidery, decorative wood carving etcetera provide employment to the large number of people. अब सीमेंट फैक्ट्री के अलावा यहाँ के जो लोग हैं ना वो क्या करते हैं, अपना जो ट्रेडिशनल जो कपड़ा बनाने का जो या क्या बोल सकते हैं हैंडीक्राफ्ट बनाने का जो काम है उसको भी जो है ये करते हैं, ठीक है। जैसे शॉल बनाते हैं और साड़ियों पर जो है एम्ब्रॉयडरी करते हैं, डेकोरेटिव लकड़ी के डेकोरेटिव सामान जो है बनाते हैं। Beautiful decorative items are also made from the papier mache. इसके अलावा यहाँ का स्पेशल लकड़ी होता है उससे क्या करते हैं, बहुत अच्छा अच्छा जो डेकोरेटिव आइटम जो है बनाया जाता है। These are all small household industries. They are on the verge of the closing down because the market are flooded with the machine manufactured product. लेकिन इनका जो भी सामान जो होता है वो क्या होता है, पहले जो है ज़्यादा नहीं बिक पाता है। क्यों नहीं पहले जैसा नहीं बिक पाता है? रीज़न क्या है, वही सामान अब मशीनों में जो है क्या होता है, ज़्यादा तेज़ी से बनता है और सस्ता होता है। तो हैंडीक्राफ्ट की जो चीज़ें हैं वो धीरे धीरे क्या होने लगती हैं, लॉस में जो है जाने लगती हैं। But the government is now taking steps to encourage these industries. अब इनका जो भी हैंडीक्राफ्ट का जो इंडस्ट्रीज़ है वो मशीनों के कारण, इंडस्ट्रीज़ के कारण डाउनफॉल जा रहा था, लेकिन वहाँ की जो गवर्नमेंट है उत्तराखंड की अब इसको इनकरेज कर रही है। मतलब हैंडीक्राफ्ट वाली चीज़ों को जो है क्या करी, एम्ब्रॉयडरी हो गया, डेकोरेटिव काम हो गया, ये सबको सरकार जो है सपोर्ट कर रही है। As a result these handcrafted product are reaching distance market generating demand. और इसके कारण से यहाँ पर बने हुए जो सामान है इसका दूर दूर तक जो है क्या हो रहा है, डिमांड जो है बढ़ते जा रहा है। They now sell at a remunerative price. In recent year, small food processing plant have been set up to process the food grown in the region. इसके अलावा यहाँ पर जो है क्या है, फूड यहाँ आसपास जो भी फूड उगता है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर प्लांट भी जो है आसपास में लगाया गया है। The product include fruit juice, preserve, pickles etcetera. और यहाँ पर ये सब काम जो है आसपास में जो है किया जाता है, जो कि फ्रूट से वेजिटेबल्स वगैरह, पिकल्स वगैरह जो है क्या किया जाता है, बनाया जाता है। अब हम लोग देखते हैं टूरिज्म। अब आपको पता होगा कि टूरिज्म जो है एक बहुत बड़ा सेक्टर है जो कि यहाँ पर भी अवेलेबल है। Pilgrimage and the tourist have attracted a large number of people from the other region to the Himalaya. The tourism sector has been flourished in the mountain region for the past several year. अब देखो यहाँ पर क्या है, बहुत सारे टूरिस्ट जो है वो क्या करते हैं, आते हैं। इसके अलावा बहुत सारे जो श्रद्धालु क्या बोलते हैं, पिलग्रिमेज, पिलग्रिम्स, ठीक है, ये भी क्या करते हैं यहाँ पर जो है आते हैं, क्योंकि यहाँ बद्रीनाथ है, यहाँ पर आ, हिंदू कल्चर के लोगों के लिए जो है बहुत इंपॉर्टेंट जो है क्या चार धामों में से एक धाम है। तो यहाँ पर जो है क्या होता है, पिलग्रिम लोग भी आते हैं और टूरिस्ट लोग भी जो है यहाँ पर घूमने पर के लिए जो है आते हैं। Tourist come in large number from within the outside of the country. और क्या होता है, हमारे देश के अलग-अलग हिस्सों से जो है लोग क्या करते हैं, यहाँ पर ट्रैवल करने के लिए जो है आते हैं, ताकि वो क्या कर सकें, नेचुरल ब्यूटी ऑफ हिमालय को एंजॉय कर सकें। And visit the place of pilgrimage. Many hotels have open and the local transport have been developed to cater to the tourist traffic. अब बहुत सारे लोग अगर आएंगे टूरिज्म के लिए तो यहाँ पर क्या होगा, उनके रुकने के लिए होटल्स ओपन हो जाएंगे, एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी जो है हो जाएगी। तो इसके कारण से यहाँ के जो लोग हैं उनको जो है एक जॉब की अपॉर्चुनिटी जो है और मिल रही है, जो कि आपको बद्रीनाथ है यहाँ पर देखो, क्योंकि उत्तराखंड में कौन कौन है, बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री, हेमकुंड साहिब, ये सब जगहों पर घूमने के लिए लोग आते हैं। और श्रद्धालु जो है क्या करते हैं, यहाँ पर जो है पिलग्रिम लोग जो होते हैं, मतलब जो श्रद्धालु होते हैं वो दर्शन करने के लिए जो है आते हैं यहाँ पर। तो एक अपॉर्चुनिटी ये भी उनको देखने को जो है मिल जाती है। अब एक लास्ट टॉपिक हम लोग इस वीडियो का देखते हैं, लैंडस्लाइड सीरियस प्रॉब्लम। अब देखो जो यहाँ पर लैंडस्लाइड्स होती है वो कितनी सीरियस प्रॉब्लम जो है इनके लिए बन जाती है। The rock in the Himalaya are not fun और hard, when the forest are clear the, the steep mountain slopes crumble. अब ये जो हिमालय है ना, हिमालय का जो रॉकी माउंटेन्स जो हैं ये जो है उतने ज़्यादा जो है अब मजबूत नहीं रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर पेड़ पौधों की कटाई कर दी जा रही है और पेड़ पौधों की कटाई के कारण से क्या हो रहा है, ये जो हिमालय जो पहले जो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग थे अब वो वीक होते जा रहे हैं, ठीक है। Deforestation is now serious problem in the region, और इस रीजन के लिए डिफॉरेस्टेशन, लकड़ी का कटाव करना क्या हो जाता है, बहुत एक सीरियस प्रॉब्लम जो है बन गया है। Very often entire village are submerged in the rubble of the landslide causing extensive damage to the human life and the property. अब क्या होता है, पेड़ पौधों के काटने के कारण जो हिमालय के जो रॉक्स हैं वो उतने ज़्यादा मजबूत नहीं है, तो कई बार क्या होता है बहुत सारा लैंडस्लाइड हो जाता है जिसके कारण से कई सारे गांव जो होते हैं इसी लैंडस्लाइड के कारण दब जाते हैं। आपने सुना होगा 2009 या 11 के आसपास जो है उत्तराखंड में बहुत बड़ा लैंडस्लाइड हुआ था, जिसके कारण से पूरा का पूरा उत्तराखंड का बहुत सारा हिस्सा जो है क्या हो गया था, खराब हो गया था, दब गया था, पानी में बह गया था और कई सारे लोगों की जान जो है चली गई थी, जिस पर एक मूवी बना है केदारनाथ मूवी जो सुनी-, सुशांत सिंह राजपूत का है, ठीक है। वो मूवी में आपको दिखाया गया कि कैसे वहां पर लैंडस्लाइड जो होता है। तो इसके कारण से क्या होता है, कई लोगों की जान भी चली जाती है, प्रॉपर्टी भी क्या होता है डैमेज होता है। Roads get blocked by the falling rocks affecting the transportation. कई बार क्या होता है रोड पर जो है क्या होता है बड़े-बड़े पत्थर जो होते हैं वो आकर क्या हो जाते हैं, गिर जाते हैं, जिसके कारण से ट्रांसपोर्टेशन क्या हो जाता है, डैमेज हो जाता है। Many times landslides have ever blocked the river causing lakes to the form. कई बार क्या होता है ये मिट्टियां जो होती हैं, जो लैंडस्लाइड होती हैं, वो नदियों के रास्तों में आकर जमा हो जाती हैं, जिसके कारण से नदियां बह नहीं पाती हैं और एक लेक का फॉर्मेशन जो है करने लगती हैं। But the loose rumble crumble under the pressure of the water causing these temporary lakes suddenly flood the lower mountain reaches. अब क्या होता है, नदियां बहते रहती हैं आराम से, अब बहुत सारा मिट्टी आकर उसके रास्ते में रुक जाता है, तो नदी का बहाव रुक जाता है और पानी इकट्ठा होने लगता है। तो जब पानी का प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है तो वो क्या करते हैं, जो मिट्टी उसके रास्ते में आकर इकट्ठा हुई उसको भी वो क्या करते हैं, क्रॉस करके जो है निकल जाते हैं, जिसके कारण से जो है वहाँ पर फ्लड जो है आने लगता है। Deforestation of the mountain also cause several flooding in the plains. Can you explain why this happen? और यहाँ पर डिफॉरेस्टेशन के कारण क्या हो रहा है, कई बार वहाँ पर फ्लडिंग का जो है हर साल कुछ ना कुछ आप न्यूज़ देखोगे कि उत्तराखंड हिमाचल में बाढ़ आ गया जिसके कारण से कई लोगों की जान चली गई, ये हो गया वो हो गया, ये सब जो है हम लोग न्यूज़ में जो है देखते हैं। तो लोगों को ये अश्योर करना है कि अगर आपको नेचर के साथ अगर अच्छे से मिलकर रहोगे तो नेचर भी आपको प्रोटेक्ट करेगा, अगर आप डिफॉरेस्टेशन ज़्यादा करोगे, पेड़ पौधों की कटाई भी ज़्यादा करोगे, तो इसके कारण से क्या होगा, आपको लैंडस्लाइड, फ्लडिंग, ऐसे बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को जो है मिलेंगी। तो ये बात उनको भी समझने की ज़रूरत है और ये बात जो है हमारे छत्तीसगढ़ में रहने वाले लोगों को भी समझने की ज़रूरत है कि अगर हम लोग पेड़ पौधे को काटेंगे तो एडवर्स इफेक्ट हमको देखने को मिलेगा। जैसे अभी बीच में जो है हसदेव बचाओ अभियान चल रहा था, ठीक है, जो हसदेव का जो पेड़ पौधे उसको बहुत ज़्यादा अमाउंट में काटा गया था ताकि वहाँ से कोयला निकाला जाए करके, तो अब उसका एडवर्स इफेक्ट जो है हमको फ्यूचर में देखने को जो है मिलेगा।
चलो एक बार जो है हम लोग उत्तराखंड के केदारनाथ, बद्रीनाथ को जो है एक बार हम लोग मैप में देख लेते हैं कि वहां पर वो कैसे बसा हुआ है और वो किस तरीके से जो है लोग वहां पर जो है पहुंचते हैं। तो एक बार हम लोग गूगल अर्थ पे चलते हैं और यहाँ पर हम लोग केदारनाथ को जो है सर्च करते हैं पहले और केदारनाथ पे हम लोग जूम इन करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखो फ्लड आया था, बहुत ज्यादा बाढ़ आया था, लैंडस्लाइड हुआ था, जिसके कारण से बहुत सारे लोग की जो है जान चली गई थी, ठीक है। तो आपको एक बार मैं दिखा देता हूँ केदारनाथ जो है किस तरीके से दिखता है। और यहाँ पर हिंदू जो होते हैं उनके लिए बहुत ज्यादा ये पवित्र जो है टेम्पल है, जिसको हम लोग केदारनाथ मंदिर के नाम से जो है जानते हैं। ये देखो, ये, ये साल के छह महीने में एक बार जो है ओपन होता है, छह महीने क्या होता है बंद होता है। तो लोग क्या करते हैं, इनके दर्शन करने के लिए जो है आते हैं, जिससे बारसू गांव के लोगों को जो है क्या होता है, टूरिज्म जो है यहाँ पर उनको बहुत ज्यादा जो है मिलता है। ये देखिए ये मंदिर है केदारनाथ का, ठीक है, जो कि बर्फ से चारों तरफ से क्या है, देखो आप देख सकते हो कि किस तरीके से बर्फ से जो है क्या है ये घिरा हुआ है। तो ये हो गया हमारा केदारनाथ। एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ बद्रीनाथ को कि, कि किस तरीके से बद्रीनाथ जो है वो इंडिया में दिखता है और वो कहाँ पर जो है सिचुएटेड है, ठीक है। अब देखो अगर हम लोग बद्रीनाथ पे फिर से जूम इन करते हैं, देखो ये भी माउंटेनियस रीजन के बीच में है, ऐसा नहीं कि बद्रीनाथ भी जो है क्या है एकदम प्लेन एरिया पर है, ऐसा नहीं है। देखो यहाँ पर देखो बहुत सारे रिवर्स फ्लो हो रहे हैं, यहाँ पर देखो बड़े-बड़े माउंटेन्स हैं, है कि नहीं है। तो बद्रीनाथ पे एक बार जूम इन करते हैं और देख लेते हैं कि यहाँ पर क्या है। ये देखो ये इस तरीके से बसा हुआ है बद्रीनाथ। यह लोग हिंदुओं का जो है क्या है बहुत ज्यादा फेमस जो है उनके लिए ये टूरिज्म सेक्टर है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो आप अभी भी जो है का बहुत सारे कार, बहुत सारे बस इस तरीके से यहाँ पर जो है क्या है रुके हुए हैं। तो बारसू गांव के लोगों को इस तरीके से यहाँ पर उनको एम्प्लॉयमेंट जो है इस टूरिज्म सेक्टर के बेसिस पर जो है क्या होता है मिलता है, ठीक है। तो हमने केदारनाथ देख लिया और बद्रीनाथ को जो है हम लोगों ने देख लिया, जो कि माउंटेन्स के बीच में जो है क्या है, देखो कितना बड़ा बड़ा माउंटेन है यहाँ पर, उसके बीच में बसा हुआ है। लोगों को इस माउंटेन को क्रॉस करके क्या करना पड़ता है, जाना जो है पड़ता है, ठीक है। चलो ये हो गया हमारा बारसू गांव के बारे में हमने डिस्कशन कर लिया। एक और हम लोग देख लेते हैं, थोड़ा सा गंगोत्री को देख लेते हैं, फिर उसके बाद जो है हम लोग इस वीडियो को जो है एंड करेंगे, ठीक है। गंगोत्री के बारे में देख लेते हैं कहाँ पर है ये मैप में।
तो ये सब उत्तराखंड में ही है ना, गंगोत्री वगैरह, ये यमुनोत्री वगैरह सब यहाँ पर बसे हुए हैं। ये देखो, ये है आपका गंगोत्री, ठीक है। जूम इन कर लेते हैं एक बार गंगोत्री पे। ये देखो यहाँ पर भी बहुत छोटे-छोटे घर जो है यहाँ पर बसे हुए हैं टूरिज्म सेक्टर के लिए। ये ठीक है, I hope आपको अब समझ में आ गया होगा उत्तराखंड क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, वहां पर टूरिज्म सेक्टर किस तरीके से जो है वर्क जो है करता है। सो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।